Hi everyone, मैं Bhuwi, मेरी knit and much more family और मेरे सारे व्यूवर्स का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, हमने कुछ वीक पहले पॉपकॉर्न पैटर्न के साथ ये गले से शुरू होने वाला sweater कम टॉप बुनना सीखा था और इसको मैंने बैक ओपन बनाया था और ये हमने दो से तीन साल के बच्चों के नाप की बनाई थी। तो आज हम इसी पैटर्न के साथ फ्रंट ओपन cardigan बुनना सीखेंगे। इसको हमने बैक साइड ओपन बनाया था, लेकिन आज हम फ्रंट साइड ओपन cardigan बनाएंगे। ये भी सेम नाप की है, इसकी भी मैंने गले से ही शुरुआत की है और आगे मैंने इसको बटन वाली बनाई है और पॉपकॉर्न पैटर्न के साथ ही, और बैक साइड में मैंने इसको प्लेन बुना है। जो हमने पहले बुना है उसका जस्ट हमने इसको ऑपोजिट बनाया है। इसमें प्लेन बैक साइड है और ये इसका फ्रंट साइड है और इधर इसका बैक साइड ही है। दोनों में ही मैंने पॉपकॉर्न पैटर्न की बुनाई की है। दोनों को मैंने सेम नाप की बनाई है और गले से ही इसकी बुनाई हुई है और इसमें फंदे भी मैंने सेम डाले हैं। बस एक ही डिफरेंस है कि ये आगे से ओपन है। इसमें आप बाजू को देखें तो सेम नाप की है, लेकिन मैंने इसकी जो लेंथ है वो थोड़ी कम बनाई है cardigan की, क्योंकि मैंने स्कर्ट के साथ बनाई है तो इसको मैंने थोड़ा कम रखा है। आप अपने बेबी की हाइट के अकॉर्डिंग इसकी लेंथ को घटा और बढ़ा भी सकती हैं। और मैंने cardigan के बॉर्डर्स में इसके किनारों में क्रोशिया से बुनाई की है। हम ये cardigan फ्रंट ओपन बना रहे हैं, लेकिन जैसे हमने sweater बुना था उसी की तरह यहाँ तक हमने सेम बुनाई करनी है, लेकिन फ्रंट ओपन बनाना है। फिर हम स्लीव्स को अलग करके बाकी फ्रंट और बैक पार्ट की बुनाई करेंगे, लेकिन बस इसको हमने फ्रंट ओपन बनाना है, बाकी सारी बुनाई हमने सेम ही करनी है। मैं आई बटन और डिस्क्रिप्शन में sweater कम टॉप की लिंक शेयर कर रही हूँ, उसमें आप यहाँ तक की बुनाई देख सकते हैं। इन दोनों की बुनाई बिल्कुल सेम है, तो आज हम इसके आगे की बुनाई करेंगे। आप वो वीडियो देखकर इसकी यहाँ तक की बुनाई कर सकते हैं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और इस cardigan को बुनना सीखते हैं। मैं इस cardigan को बुनने के लिए सेम वूल यूज़ कर रही हूँ, जो कि टू प्लाई वूल है और टेन नंबर की सर्कुलर निडल। और इस cardigan को बुनने में लगभग 150 ग्राम वूल यूज़ हुआ है। मैंने इस cardigan की बुनाई यहाँ तक कर ली है, क्योंकि sweater कम टॉप और इसकी बुनाई यहाँ तक बिल्कुल सेम है। बस एक ही डिफरेंस है कि ये आगे फ्रंट ओपन है और ये बैक ओपन है। अब इसमें मैंने फ्रंट ओपन बनाया है और यहाँ पे बटन होल भी मैं साथ-साथ बनाती आ रही हूँ। मैंने cardigan के स्लीव्स की भी बुनाई कर ली है और दोनों स्लीव्स बराबर हैं। बस एक ही डिफरेंस है कि मैंने इसमें रिस्ट में पॉपकॉर्न बनाए हैं और cardigan में मैंने नहीं बनाए। cardigan फ्रंट ओपन है और जो हमने sweater कम टॉप बनाया था वो बैक साइड ओपन है। मैंने दोनों में ही 84 फंदों से स्टार्ट किया, फिर आगे जब फ्रंट और बैक साइड को अलग किया तो दोनों शोल्डर्स में 59 59 फंदे थे और फ्रंट और बैक में 74 74 फंदे। यहाँ तक बिल्कुल सेम बुनाई हुई है।
आई बटन में मैं लिंक शेयर कर रही हूँ, उसमें आप यहाँ तक की वीडियो देख सकते हैं। अब हम इसके आगे की बुनाई करेंगे और इसकी लेंथ को कंप्लीट करेंगे। और स्लीव्स की बुनाई कंप्लीट करने के बाद दोनों रिस्ट में 36 36 फंदे बच गए हैं। बाजुओं के 59 59 फंदे अलग करने के बाद फ्रंट और बैक की 74 74 मीन्स 148 फंदे बच गए हैं। एक साइड के मैंने चार फंदे बढ़ा लिए हैं, अब दूसरी साइड के चार फंदे बढ़ाकर टोटल 156 फंदे हो जाएंगे। हमने एक साइड तो चार फंदे बढ़ा लिए हैं, अब यहाँ भी हम चार फंदे बढ़ाकर फ्रंट और बैक पार्ट को जोड़ेंगे। एक, दो, तीन और ये चार। अब चार फंदे बढ़ाने के बाद इस लाइन में हमें पॉपकॉर्न भी बुनना है। तो एक फंदा हम सीधा बुनेंगे, फिर उसके अगले फंदे पे हमें पॉपकॉर्न बनाना है। फ्रंट साइड में जैसे हमने एक लाइन यहाँ पे पॉपकॉर्न की बुनाई की है, वैसे ही हमें इस साइड भी पॉपकॉर्न बुनना है। तो हम यहाँ पे एक फंदा सीधा बुनने के बाद अगले फंदे पे पॉपकॉर्न की बुनाई करेंगे। पॉपकॉर्न बुनने के लिए हमें एक ही फंदे पे तीन बार बुनाई करनी है। यार्न आगे लाकर ऐसे तीन बार बुनाई करके हमें फिर उल्टी साइड से इस पांच फंदों को बुनना है। तो यहाँ से हम पांच फंदों को उल्टा उल्टा बुनेंगे। अब यहाँ उल्टा बुनने के बाद फिर से हम बैक आकर पांच फंदों को सीधी साइड से हम सीधा सीधा बुनेंगे। फिर हमें उल्टी साइड से इसे उल्टा बुनना है। फिर लास्ट टाइम हमें सीधी साइड से इन पांच फंदों को सीधा सीधा बुनकर पॉपकॉर्न की बुनाई कंप्लीट करनी है। अब लास्ट टाइम इसे बुन लेने के बाद क्रोशिया से हम पांच फंदों का एक फंदा करेंगे। अब एक फंदा कटने के बाद यहाँ पे एक पॉपकॉर्न हमने बुन लिया है। अब ऐसे करके हमें यहाँ पे आगे भी पॉपकॉर्न बनाना है। फिर आगे आठ फंदे हम सीधे बुनकर दूसरा पॉपकॉर्न बनाएंगे। आठ फंदे हमने सीधे सीधे बुने। अब यहाँ पे हम एक पॉपकॉर्न बनाएंगे, वैसे ही आगे फिर से हम आठ फंदे बुनेंगे, फिर पॉपकॉर्न बनाएंगे। ऐसे करके हमें इस रो में जैसे हमने पहले पॉपकॉर्न बनाया था वैसे ही बनाएंगे। तो मैंने यहाँ पे चार पॉपकॉर्न बना लिए हैं। अब आगे हम एक फंदे को सीधा बुनेंगे, फिर बाकी बॉर्डर के हमें सात फंदों को उल्टा बुनकर ये रो कंप्लीट करनी है।
हमने राइट साइड की बुनाई कंप्लीट कर ली है। अब हम आगे रॉन्ग साइड की बुनाई करेंगे। तो उसमें हम पहला फंदा स्लिप करेंगे, बाकी सारे फंदों को हमें उल्टा बुनकर ये रो कंप्लीट करनी है। हमने रॉन्ग साइड की बुनाई कंप्लीट कर ली है और हमने पॉपकॉर्न की एक रो कंप्लीट कर ली है। अब ऐसे ही हमें आगे भी पॉपकॉर्न बुनते जाना है और हमें साथ में बटन होल भी बनाना है। तो 16 रोज़ कंप्लीट होने के बाद हमें हर बार बटन होल बनाना है और जिस डिस्टेंस में हमने ये पॉपकॉर्न बनाए थे वैसे ही आगे हमें कंटिन्यू करना है। अब हम यहाँ पे राइट साइड की बुनाई करेंगे। तो उसमें हमें बॉर्डर के फंदों को जो 7 फंदे हैं उन्हें हमें उल्टा उल्टा बुनना है। एक फंदा स्लिप करके हमें 6 फंदों को उल्टा बुनना है। बॉर्डर बुनकर हमें सीधी सीधी बुनाई करनी है और दूसरी साइड के जो बॉर्डर के 7 फंदे हैं उनको उल्टा बुनकर ये रो कंप्लीट करनी है। राइट साइड हमने बुन लिया है, अब ये रॉन्ग साइड है। अब इस रो में हमें दूसरी साइड बटन होल भी बुनना है। तो दूसरी साइड के 7 फंदे बचने तक हमें पूरी उल्टी बुनाई करते जाना है। अब यहाँ तक बुन लेने के बाद यहाँ देख सकते हैं ये बटन पट्टी के 7 फंदे बच गए हैं। अब यहाँ से हम काउंट करें तो 16 यहाँ पे रोज़ हमने कंप्लीट कर लिए हैं। तो ये रोज़ 17 में हम बटन होल बना रहे हैं। तो यहाँ पे टोटल 7 फंदे हैं। तो आगे के 2 फंदों को हमें उल्टा बुनना है। यहाँ उल्टा बुनकर फिर उसके आगे के 2 फंदों को हमें एक साथ बुनकर यहाँ बटन होल बनाना है। तो 2 फंदे हमने उल्टे बुने। अब यहाँ पे आगे के यहाँ पे 2 फंदों को हमें साथ बुनकर यहाँ बटन होल बनाना है। फिर बचे 3 फंदे हम उल्टे बुनकर ये रो कंप्लीट करेंगे। तो अभी बटन होल का काम अभी बाकी है। तो यहाँ पे उल्टी साइड हमें क्या करना है, पहला फंदा स्लिप करके हमें आगे 3 फंदों को उल्टा बुनना है। फिर यहाँ पे हम एक फंदा यहाँ बढ़ाएंगे तो यहाँ एक बटन होल बन जाएगा। फिर बचे 2 फंदों को हमें उल्टा बुनना है। यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ बटन होल बन गया है। अब आगे हमें सीधी ही बुनाई करनी है और बचे हमें बॉर्डर के 7 फंदों को उल्टा बुनकर ये रो कंप्लीट करनी है।
अब राइट साइड की बुनाई कंप्लीट करने के बाद आगे हमें ऐसे ही कंटिन्यू बुनते जाना है। बटन होल भी बुनना है और साथ में पॉपकॉर्न भी बुनते जाना है। ऐसे ही बिल्कुल जैसे हमने अभी बुनाई की थी वैसे ही आगे हमें बुनाई करनी है। इसकी लेंथ को आप अपने बेबी की हाइट के अकॉर्डिंग बुन सकती हैं। पॉपकॉर्न की बुनाई कंप्लीट होने के बाद आगे इसकी बॉर्डर की बुनाई करके हम इसकी बुनाई को कंप्लीट करेंगे। मैंने आगे बुनाई कंटिन्यू करके इसकी लेंथ को कंप्लीट कर लिया है। यहाँ से यहाँ तक मैंने इसकी बुनाई की, फिर आगे मैंने बॉर्डर की भी बुनाई कर ली है। फिर मैंने नेक में और इसके बॉर्डर के किनारों में क्रोशिया से बुनाई की है। ये बुनाई आप मेरी sweater कम टॉप वाली वीडियो में देख सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन और आई बटन में लिंक शेयर कर रही हूँ, आप इसकी वीडियो उसमें देख सकते हैं। इसमें हम बटन्स बाद में लगाएंगे, उससे पहले इसकी मेजरमेंट ले लेते हैं। इसकी लंबाई मैंने लगभग तेरह इंच बुनी है। मैंने अपने बेबी की हाइट के अकॉर्डिंग और इसको स्कर्ट के ऊपर पहनने वाले टॉप के हिसाब से मैंने इसकी लेंथ रखी है। अब इसकी लेंथ की तो मेजरमेंट हो गई है, अब इसको चौड़ाई में नापते हैं। इसकी चौड़ाई मैंने लगभग बारह इंच बुनी है। अब बटन लगाने के बाद ऐसे नापे तो इसको लगभग मैंने बारह इंच चौड़ा बुना है। और इसकी स्लीव्स की लंबाई को मैंने लगभग चौदह इंच लंबा बुना है। स्लीव्स की मेजरमेंट हो गई है। अब हम इसके आर्म होल की नाप लेंगे। अब इसकी आर्म होल की टोटल जो मैंने लेंथ बनाई है वो लगभग साढ़े सात इंच है और ये दो से तीन साल के बच्चों के लिए काफ़ी है। इसी के साथ इस cardigan की मेजरमेंट कंप्लीट होती है। मैंने जब इसके नेक की बुनाई की है तो बॉर्डर को मैंने बहुत ही हल्के हाथों से बुना है और मैंने इसमें जब क्रोशिया से लेस की बुनाई की है किनारों में, इसको भी बहुत ही हल्के हाथों से बुनाई की है। इसको मैंने फ्रंट साइड ओपन बनाया है और आगे से पॉपकॉर्न है तो पीछे साइड इसकी मैंने प्लेन बुनाई की है। जैसे मैंने sweater कम cardigan बनाया था उसमें आगे से पॉपकॉर्न था, इसमें मैंने बैक साइड से पॉपकॉर्न बनाकर इसको फ्रंट ओपन बनाया है। मैंने sweater कम टॉप की बुनाई करते टाइम में यहाँ पे रिस्ट पे पॉपकॉर्न की एक लाइन बुनाई की है, बट मैंने cardigan में नहीं किया। आप चाहे तो इसको cardigan में भी बुन सकती हैं। मैंने दोनों की नाप सेम बनाई है, लेकिन इसकी जो लेंथ है इसको थोड़ा सा मैंने कम रखा है। इसकी लेंथ को आप यदि बढ़ाना चाहती हैं तो अपने बेबी के हाइट के अकॉर्डिंग इसको आप बढ़ा सकती हैं। अब इसमें बस बटन्स लगाने बाकी है। आज हमने cardigan की भी बुनाई सीख ली है और sweater कम टॉप तो हमने पहले सीख ही लिया था। अब आप इसको या तो फ्रंट ओपन बनाकर cardigan की तरह बना सकती हैं या तो बैक साइड ओपन इसको बना सकती हैं। ये sweater कम टॉप और cardigan आपको पसंद आया हो तो कमेंट बॉक्स पे ज़रूर बताइएगा। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा ताकि औरों के लिए भी ये वीडियो हेल्पफुल रहे।
और यदि आप मेरे चैनल में नए हैं तो इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और नोटिफिकेशन बेल पर प्रेस ज़रूर करिएगा ताकि आने वाली वीडियोस की आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। फ्रेंड्स, फिर मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ। आप सभी हैप्पी और हेल्दी रहें, इसी विश के साथ आज की वीडियो मैं यहीं पर एंड करूंगी। आज का वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।